नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन आपका जारी किया गया है मारुति सुजुकी की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से और यहाँ पर आपके लिए जॉब की जानकारी आ रही है, जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, कैसे आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और अप्लाई करने वाले छात्रों की उम्र क्या होनी चाहिए। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा और कोई भी किसी भी तरह की आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। तो सबसे पहले आप इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जान लीजिए। यहाँ पर इसके बारे में पूरी जानकारी दी गई है एज के बारे में। तो एज जो आपका होना चाहिए कम से कम 18 साल होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आपका 26। कहने का मतलब ये कि 18 से 26 वर्ष के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। दूसरी बात क्वालिफिकेशन की यदि बात करें तो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं, ध्यान से देखिए। यहाँ पर क्वालिफिकेशन के आगे यहाँ पर लिखा गया आईटीआई पास आउट। कहने का मतलब ये कि आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो आईटीआई होना चाहिए, चाहे आपने आईटीआई एनसीवीटी से कर रखा है या एससीवीटी से, क्योंकि यहाँ पर साफ तौर पे आप देख सकते हैं आईटीआई आपका एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों मेंशन किया गया है, तो कोई भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब साथियों यहाँ पर बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो इसमें आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा, जो कि जो छात्र यहाँ पर जिस ट्रेड से उस ट्रेड से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और कुछ इसमें टेक्निकल क्वेश्चन आएंगे और उसके बाद यहाँ पर पर्सनल इंटरव्यू होगा और इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर आपको एक प्रक्रिया करनी पड़ेगी, आप इसको सबसे पहले ध्यान से देख लीजिए। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे आना है और वेबसाइट पे आने के बाद आपको करना क्या है साथियों, यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा जो कि ऑल the very post और नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर मारुति सुजुकी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए कहा जा रहा है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखिए यदि आप पहले कभी भी आपने फॉर्म को अप्लाई किया था तो आप यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर ऑलरेडी वाले रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे और यदि आप पहली बार इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। लेकिन साथियों एक बात ध्यान रखिएगा, ये जो फॉर्म है सभी राज्यों के लिए नहीं निकाला गया है। जो छात्र जो छात्र उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं या जो छात्र उत्तराखंड के रहने वाले हैं या मध्य प्रदेश के या झारखंड के या हिमाचल प्रदेश के या बिहार के या हरियाणा के, वही लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अदर राज्य के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो अप्लाई करने से पहले आप इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर आपको इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से आप आकर यहां से आप आसानी से न्यू रजिस्ट्रेशन करके और फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा। या आप अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो कमेंट भी जरूर बताइएगा, कल मैं इस पर एक डिटेल में वीडियो लेकर आऊँगा जिसके माध्यम को आ, से आप आसानी से वीडियो को देखकर आसानी से आप मोबाइल के द्वारा भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे।